दोस्तों आप सभी जानते होंगे कि हिंदु धर में साल में चार बार नवरात्री मनाई जाती है जिसमें से चैत्रों सार दिन नवरात्री काफी मैत्वे होता है और आप सभी ने देखा होगा कि नवरात्री के पहले दिन कलस्थापन किया जाता है जिसमें किसी मिट्टी के प ब्रस्पती तुम्हारे इस प्रस्ण का हल एक कथा में चुपाया है। बहुत साल पहले मनुवा नगर में एक ब्राह्मन रा करता था जिसका नाम पठित था। पठित देवी दुरुगा का बहुत बड़ा भक्त हुआ काता था। युवा होने पर उसकी साधी हुई। फिर लेकिन वह कन्या देवी दुरुगा की पूजा में बैठने की बजाए अपने दोस्तों के साथ खेलने चली गी। यह देखकर पठित अपनी पुत्री से बहुत क्रोदित हुआ और उसके पास जाकर बोला हे दुष्ट आज तू मा दुरुगा की पूजा में क्यों नहीं आ क्योंकि कर्म करना मनुश्य काम है और फल देना इश्वर के अधीन है अपनी पुत्री सुमती के मुख से ऐसी बाते सुनकर पठित का क्रोध और बढ़ गया और इसी क्रोध में आकर उसने अपनी पुत्री का विवा एक कुष्य रोगी से कर दिया विवा के बाद जब सुम पुत्राल जाने लगी तो पठित ने का बेटा अपने कर्मों का फल भोगो देखे भागे के बरोसे क्या करती हो पिता की बाते सुनकर सुमती सोचने लगी क्या सच में मेरा भागे इतना खराब है जो मुझे ऐसा पती मिला फिर वह अपने पती के साथ वन में चली गई और फिर अगले दिन ही देवी दुरुगा सुमती के सामने प्रकट होती हैं और बोली है प्रत्री मैं तुमसे प्रसन हूँ मांगो क्या वनदान मांगते हो लेकिन सुमती कुछ समझ नहीं आ रहा था फिर मा दुरुगा बोली पुत्री मैं तुम्हारे पिछले जनम के गार में बंद कर दिया और उन लोगों ने तुम दोनों को भोजन भी नी दिया उस समय नवरात्र का दिन चल रहा था और तुम दोनों नवरात्र के दिनों में ना ही कुछ खाया और ना ही जल पिया जिस कारण अंजाने में सही लेकिन तुम दोनों ने नो दिनों का वरत रख तो वेल दोस्तों आज के लिए इतना ही ऐसी और वीडियो के लाइक और हमारे चनल को सब्सक्राइब कीजिए